डालते गें सार के कुण मोहला आशित आइसक्रीम फैक्टरी में कारियरत करीब 25 वर्षिय युवक दिल्खुस यादो मंगलवार के दिन काम के दोरान करणन के जटके लगने से गंबीर हो गया जनकारी मिलने पर साकर्मियों ने उसे इलाज के लिए फौरण सदर अस्पताल पहुँचाया जहां इलाज के दोरान ही उसने दम तोड़ दिया एक साकर्मिय ने जनकारी देते विए बतलाय की फैक्टरी से बेहुसी हालत में उसे अस्पताल में भरती कराया गया और इलाज के दोरान ही वह चल बसा मिलतक सार की कुन मोहला निवासी बलराम यादो का पुत्र था जाए देखने तो उसको निकाल के फिर डाइरेक्ट फॉपीटल में आज़ा पानी उनी उगरा चाहा तो मनने के इंजक्शन ही पो रहा है उसके बाद डाक्टर साब चेक्शी पंदर मिलता अकसेजन भी दागा उसके वारी ता है किसमा पुछा तो फॉपीटल में कब जाए आए तो